Word problem discuss करेंगे। इसकी स्टेटमेंट है कि a triangular shaped courtyard has the height 6.4 meter and base 3.6 meter. Find the cost of tiling the courtyard at the rate of rupees 50 per square meter. यानी एक घर है, जैसे फर्ज करें, उसका सहन जिसे हम कोर्टयार्ड कह रहे हैं वो ट्रायंगुलर या ट्रायंगल की शक्ल का है, ठीक है, ट्रायंगुलर शेप का है। अब इससे अगर हमने टाइलिंग करना हो तो उसके लिए हमें जो मिस्त्री है वो चाहिए, और वो टाइल्स जो पर स्क्वायर मीटर लगाएगा उसके पचास रुपये लेगा एक स्क्वायर मीटर टाइल लगाने के लिए, ठीक है, जितनी जगह वो मतलब ये बनती है। तो हमने देखना है कि कितने स्क्वायर मीटर ये एरिया इस कोर्टयार्ड या सहन ने घेरा हुआ है, जिसकी शक्ल चूँकि ट्रायंगल जैसी है, तो अगर हम जो हमने टेक्निक पढ़ी थी एक ट्रायंगल के एरिया को फाइंड करने की, अगर हम वही यूज़ कर लें तो हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है और हम देख सकते हैं कि हमारी टोटल कॉस्ट कितनी लगेगी इस इस पूरे सहन को टाइलिंग करने के लिए, टाइल्स लगाने के लिए, ठीक है। तो देखें, अब हम फर्ज करते हैं कि ये ए बी सी एक ट्रायंगल है, ठीक है, ये सहन है जो कि एक ट्रायंगल है। अब इसमें हम एक साइड को बेस बना लेते हैं, ठीक है, और फर्ज कर लेते हैं कि जो बेस है, चूँकि इसमें वो बताई गई है कि वो three point three point six metre है, ठीक है, तो फर्ज कर लेते हैं कि ये साइड अगर 3.6 हो, या इसमें चले स्मॉलर जो साइड है ये 3.6 मीटर हो जाए, अगर ये बेस बन जाए, ठीक है, तो हमेशा जो हाइट होती है वो बेस के ऑपोजिट वर्टेक्स से बेस पे थ्रो करने से आती है, परपेंडिकुलर थ्रो करने से आती है। अब मैं जो मेरे पास बी पॉइंट है इससे मैं एक परपेंडिकुलर थ्रो करूंगा इस ए सी लाइन के ऊपर, लाइन सेगमेंट के ऊपर, कि ये इसके साथ 90 का एंगल बनाए, ठीक है। तो फर्ज करें कि वो यहाँ पे कहीं पे बनता है, इस जगह पे, ठीक है, ये 90 का एंगल हमें बनता हुआ नज़र दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ठीक है। और ये जो डिस्टेंस है ये अभी देखें ये 6.4 बज़ाहिर लग नहीं रहा, क्योंकि तकरीबन 3.6 से ये आप समझ लें डबल के करीब ही है, तो इसकी शेप और ज़्यादा हम मतलब आप यूँ समझ लें कि और ज़्यादा बड़ी ट्रायंगल बनानी चाहिए थी हमें, लेकिन चलें फ़िलहाल हम एक एक फार्मूला को जो है अंडरस्टैंड करने के लिए ये यूज़ कर रहे हैं ट्रायंगल, ठीक है। ये हाइट है और ये बेस है। अब ट्रायंगल का जो एरिया का फार्मूला हमने पढ़ रखा है, एरिया तो आप जैसे जानते ही हैं कि एक टू डायमेंशनल जो है वो सरफेस का नाम है। यहाँ पे दो डायमेंशंस बन रही हैं, एक बेस है दूसरी हाइट है। अब ये बेस कितने टाइम्स ऐड हो कि ये सारी जगह ट्रायंगल की आ जाए, वो हाई टाइम है, लेकिन अगर हाई टाइम इसको ऐड करें तो ये एक पैरेललोग्राम का एरिया बनता है। तो हम इसे हाफ करके ट्रायंगल के एरिया के बराबर लिखते हैं, ठीक है। चूँकि हमने पढ़ रखा है कि एक पैरेललोग्राम के डायगोनल से दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स बनती हैं, ठीक है। तो वो बात जो कि मैं कंसेप्ट लेक्चर में बता आया हूँ, मैं यहाँ पे थोड़ी सी रिवाइज की है एरिया ऑफ ट्रायंगल के लिए। तो यहाँ पे इनकी वैल्यूज़ को हम पुट कर लेते हैं। बेस की जगह 3.6 मीटर और हाइट की जगह 6.4 मीटर। याद रहे कि जो रेट है वो स्क्वायर मीटर में है, इसलिए बेस के और हाइट के यूनिट मीटर में होना लाजमी है, ठीक है। अगर ये सेंटीमीटर में होते हैं तो हम इन्हें पहले मीटर में लेके आते हैं, ठीक है। कैलकुलेटर से सॉल्व करते हैं इसे। अगर 3.6 को मल्टीप्लाई किया जाए 6.4 से तो ये देखिए 23.04 आता है, और फिर इसको 2 पे डिवाइड भी करना है, तो डिवाइडेड बाय 2 11.52 बनता है, जिसे मैं 11.5 अप्रॉक्सीमेट कह सकता हूँ स्क्वायर मीटर एरिया, ठीक है। अब या 52 ही चले रहने देते हैं। तो देखिए अब अगर एक स्क्वायर मीटर के लिए पचास रुपये लग रहे थे तो फिर 11.52 स्क्वायर मीटर के लिए 11.52 टाइम्स ज़्यादा पैसे लगेंगे, ठीक है। यानी ऐसी बात है जैसे एक बॉल पेन फाइव रुपीज़ का है तो दो कितने के होंगे, उसके डबल उसकी प्राइस हो जाएगी, यानी टेन रुपीज़। तो यहाँ पर जो कॉस्ट आएगी, कॉस्ट ऑफ टाइलिंग, वो इक्वल टू आ जाएगी रुपीज़ में फिफ्टी टाइम्स 11.52, ठीक है। जो कि चले हम मल्टीप्लाई करके देखते हैं कि क्या आंसर आता है। इस नंबर को अगर मल्टीप्लाई करें 50 से तो ये 576 रुपीज़ आते हैं, रुपीज़ 576। तो इस तरीके से ये जो सहन है, कोर्टयार्ड है, उस पर टाइलिंग के पाँच सौ छिहत्तर रुपये जो है वो लगेंगे।